शुक्रवार के दिन स्रधा भाव से मालक्ष्मी की पूजा करते हैं तो मालक्ष्मी की कृपाद रिष्टी आप पर बरस्ती है और साथ ही आपके जीवन में कभी भी धन, मान, सम्मान, सुक की कमी नहीं होती बरकत होती है मा लक्षमी सुक्रवार के दिन अगर आप उनको परसंद करना चाहते हैं विसे स्क्रिपा पराप करना चाहते हैं तो उनको मनाने के एक सरल उपाए जो आपके जीवन को पूरी तरह से बदल देगा सुक्रवार के दिन मा लक्षमी की अराधना करने का विधान है इस दिन मा लक्षमी की उपासना करने से धन की देवी प्रसंद होती हैं और आर्थिक परिसानी को भी दूर करती हैं जीवन में धन, संपदा, खुसियां लक्षमी जी की अराधना से आसानी से प्राप्त हो जाता माननेता है कि सुक्रवार के दिन कुछ विसेश उपाई किये जाएं तो मा लक्षमी सिग्र परसन होती है और आपके जीवन की समस्त परेसानियों को दूर करती है तो चलिए जानते हैं कैसे आप मा लक्षमी को परसन करें क्योंकि मा लक्षमी को परसन करना उतना भी आसान नह कि कनक धारा इस्तरोत वैसे अगर आप नास्तिक नहीं है तब आप मेरी बात को जरूर समझेंगे कनक धारा इस्तरोत का पाठ अगर लगातार तीन साल तक किये जाएं तो तीन कीलो स्वर्ण के इतना आपको धन मिलता है और यह कटू सकते हैं तो तीन साल लगातार आप अगर कर सकें तो अच्छी बात अब आप सोचिएगा आज आपने पढ़ा आजी आपको धन मिल जाए वैसा नहीं है धीरे धीरे जीवन में सुख बढ़ने लगता है धन आने लगता है वैसे तो धन और एस्वर से जुड़ी हुई है मालक्ष्मी और एक खास उपाय मालक्ष्मी को करता है वैसे सुक्रवार के दिन एक बात हमेशा ही याद रखिएगा मालक्ष्मी को इत्र गुलाब की जरूर अरपित करें आप चाहें तो अपनी उंगली पर लगा कर उनके चर्णों पर लगाईए और फिर अपनी कलाई में या कंठ में लगा लें पूरे दिन खुसियों के साथ प्रेम से खाईए क्योंकि सफेद वस्तू मालक्ष्मी को सबसे ज़्यादा प्री है और साथ ही जब आप उनको भोग लगाईएगा तो तुलसी का पत्तमत लगाईएगा भोग में क्योंकि आपको नहीं लगाना चाहिए और साथ ही सुक्रवार के दिन पती-पतनी क रात में कीजिएगा एक लाल रंग का छोटा सा कपड़ा ले लें उसमें एक लॉंग रखकर मालक्ष्मी के चर्णों में रखें इसको बांध कर आप सुरक्षित रख लें अपने धन के अस्थान पर तो आपके धन को किसी का नजर नहीं लगता है और दून दिन दूनी रा योग आप इस दिन कर सकते हैं जब आप मालक्ष्मी को कि आप पूजा करें अगर आपके पास गुलाब की पंखुरी हो तो गुलाब की पंखुरी पर अगर दो लॉंग रखकर अरपीत करें और बाद में इस लॉंग को प्रसाद के रूप में खा लें तो इससे भाग प्रसंद है और जब भी आप चावल उनको अरपीत करें किसी भी तरह का कोई उपाय करें तो चावल को आप पहले से ही अच्छे से चुनकर रख लें क्योंकि टुटा फुटा हुआ चावल आप उनको नहीं अरपीत कर सकते नहीं तो आपको उतने फल पूजा के नहीं मिले तो मा लक्षमी सदा प्रसंद न रहती है इस बात को आपने गौर किया होगा उनकी जितनी भी तस्वीर है आप करोधित नहीं देखेंगे क्योंकि सुक्रवार के दिन जो भक्त मा लक्षमी की पूजा करते हैं संसार में कुछ भी ऐसा नहीं जो उनको प्राप्त ना हो अब ग्रिह लक्षमी देवी ग्रिहनियों यानि की घर की जुस्तरियां है उनमें लज्जा चमा सील स्नेह मंता के रूप में मालक्षमी ही विराजमान रहती हैं मकान में घर में जो महिलाएं हैं घर की वो प्रेम बरसाती हैं घर में घर को घर बनाती हैं तो घर की जो लक्षमी ह उनका हमेशा आधर करें और उनकी अनुफस्तिती में घर में जगड़े लड़ाई कलह कलेस निरासा जैसी भावनाएं होती हैं जैसे लगेंगी घर काटने को दोड़ रहा है इसलिए तो घर की लक्षमी कहा जाता है तो यहां पर जिस घर में महिलाओं का सम्मान नहीं होता उ इसलिए इस दिन चोटे चोटे प्रियोग किये जाते हैं तो चलिए अब हम आपको प्रियोग बताते हैं सुक्रवार के दिन जब भी घर से निकलें तो दही खाकर निकलें कहा जाता है आपके सभी कारे पुर्ण होते हैं आपके कारे फल देते हैं अगर पती-पत्नी में ब नमक जो होता है सफेद नमक वो अपने बेड रूम में एक कांच के बरतन में रख दें हर सफता चेंज करें चाहें तो दो-चार लॉंग भी रख दें लेकिन इस नमक को ढखिएगा मत ओपिन रहेगा इससे नकात्मक उरजाएं समाप्त होंगी आप लोगों में प्रेम हैं अर्पित करने के लेकिन दूसी तरफ सुक्सम्रिद्धी के लिए मालक्षमी को तो आप मनाएंगे ही लेकिन इसके साथ ही आप पीपल के ब्रिश की पूजा जरूर कीजिएगा क्योंकि सुकरवार के दिन पीपल के ब्रिश में मालक्षमी का निवास माना जाता है सुब से पीपल के नीचे डाल दे मालक्षमी से आगरह करें कि आप हमारे साथ हमारे घर चलिए फिर देखिए कैसे मालक्षमी की किर्पावरस्ती है इस दिन लौंगी लैंची के परियोग किये जाते हैं जीवन की मुस्किलों से बाहर निकलने के लिए तो सुक्रवार की रात एक छ आपको लाल कपड़ा वाला उपाय तो आपको करी लेना है लेकिन देखिए जो धन संपत्ती भगवार नहीं है लेकिन अगर हम आज कल के जमाने में धन के बिना ब्यक्ति को सम्मान भी नहीं मिलता और छोटी-छोटी चीजों के लिए भटकना पड़ता है लेकिन यह भी समुद्र मंथन से पहले सभी देवता धन भी हीन हो गए थे और समुद्र मंथन के दौरान जब मालक्षमी प्रकट होती है तो देवराज इंद्र ने मालक्षमी की अस्तुती की इस से खुसोकर मालक्षमी ने देवराज इंद्र को बर्दान दिया और वो एस्वरेवान हो लेकिन देखे सुक्रवार के दिन जब आपके घर की साबसफाई हो जाती है जब आप अश्नान वेगैरक कर ले उसके बाद भी प्रियोग कर सकते हैं अस्नान करने के पहले भी कर सकते हैं क्या करेंगे एक पातर में जल ले लें कोई भी वर्तन मीले ले इसमें एक चुत की हल्दी डाल दें अब इस हल्दी को घोल ले पूरे घर में हल्का हल्का चिड़काओ करें बाकी का बचाओ घर के मुंक्य द्रबाजे पर डाल दे अच्छे ए अगर मान लेतने आप फ्लैट मेरते हैं तब मुंक्य द्रबाजे पर भी छिड़काओ करें और बाकी के पौधे में डाल दें धन आएगा लक्षमी भी